हेलो मेरे दोस्तों, baikati with BIOLOGY में आपका स्वागत है। हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं vanshagati विविधता का सिद्धांत। इसमें सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो यूपी बोर्ड में आए हैं या आ सकते हैं उनको सारा निचोड़ मैं आपको दे रहा हूं। यहाँ एंजॉय के साथ हम पूरी biology को पढ़ेंगे और जो ये पूरा रायता जिस इंसान ने फैलाया है उसको हम जानते हैं, वो कौन है? ग्रेगर जॉन मेंडल, जिनको आनुवांशिकी का पितामह कहा जाता है, फादर ऑफ genetics. तो उनके आधार पे अभी तक दो भाग पूरे हो गए हैं। आज शुरू करते हैं हम तेईसवां, पच्चीसवां क्वेश्चन, अपूर्ण प्रभाविता। अपूर्ण प्रभाविता क्या होती है? Incomplete dominance. बात अगर करते हैं तो मेंडल ने एक नियम दिया था, प्रभाविता का नियम। प्रभाविता के नियम में कहा कि भैया जो एलील रहेगा, अगर वो एक कैपिटल यानी ये कौन सा है, लंबा वाला अलील और एक बौना वाला अलील, अगर इसमें साथ में रहेंगे दोनों तो पक्का कैपिटल टी वाला क्या रहेगा, अपने लक्षण को दिखाएगा, वो प्रभावी है। इसी के आधार पर मेंडल ने कहा कि ये जो पौधा होगा ये लंबा होगा, ये लंबा होगा, और इस लंबे पौधे को उन्होंने नाम क्या दिया, संकर लंबा। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि अपूर्ण प्रभाविता, अपूर्ण प्रभाविता यानी मान के चलते हैं ये डार्क फ्लावर यानी स्वान पुष्प के ऊपर प्रयोग किया गया, तो देखा क्या गया अपूर्ण प्रभाविता का, समझिएगा। अपूर्ण प्रभाविता में उस स्वान पुष्प में एक सफेद रंग का फूल होता है, एक जो है लाल रंग का फूल का पौधा होता है, दोनों के बीच उन्होंने क्रॉस कराया। तो ध्यान से समझते हैं, जो लाल पुष्प था उसके एलील क्या होंगे, कैपिटल आर कैपिटल आर, और जो सफेद वाला था उसके क्या एलील हुए, स्मॉल आर स्मॉल आर। अब आपको ही पता है युग्मक कैसे बनने हैं, युग्मक माने अलग अलग हो जाना, इनके एलील को अलग कर दो युग्मक बन गए, इनके भी एलील को अलग कर दो, ज़्यादा सोचना नहीं है, एलील को अलग कर दो युग्मक बन गए। युग्मक कैसे बने इसको हम लोग डिटेल में बाद में कभी समझा जाएगा। तो ये कैपिटल आर कैपिटल आर बन गए। अब जब इनको हम मिलाते हैं, ये दोनों अगर मिल जाते हैं, कैपिटल आर स्मॉल आर, इनमें जब क्रॉस पॉलिनेशन कराते हैं, होता क्या है कि ये जो होता है ये पिंक हो जाता है, गुलाबी हो जाता है, पिंक यानी गुलाबी, गुलाबी हो गया ये। तो मेंडल के नियम के अनुसार मेंडल ने कहा भैया यहाँ पे होना क्या चाहिए था, लाल होना चाहिए था, लेकिन मेंडल का नियम यहाँ पे टूट जा रहा है। ऐसे मान के चलते हैं यहाँ पे मेंडल के अनुसार क्या होना चाहिए था, लाल होना चाहिए था, ये गुलाबी आ गया।
ये उसी तरीके से हुआ, कोई मोहल्ले का है, गुंडा है, वो अपने मोहल्ले में क्या है, प्रभावी है, दूसरे मोहल्ले में गया, उसकी आवाज़ क्या हो गई, टाँय टाँय फिस हो गई, गुंडई खत्म हो गई। तो ये एलील जब अपने साथ वाले के साथ था तब तो उसकी गुंडई थी, लेकिन जैसे वो अप्रभावी के साथ आते हैं तो वो पूरा अपना लक्षण प्रकट नहीं कर पाता, और जैसे ही पूरा लक्षण नहीं प्रकट कर पाता तो इसी को क्या कहते हैं, अप्रभाविता। और इसका जो अनुपात होता है मेंडल के अपूर्ण प्रभाविता का, वो अनुपात होता है one is to two is to one. तो जो पच्चीसवां क्वेश्चन है कि अपूर्ण प्रभाविता का क्या अनुपात होता है, फिनोटाइप अनुपात, तो कितना होता है, एक अनुपात दो अनुपात एक। इसको फिनोटाइप को दिश प्रारूप भी कहते हैं। यहाँ अनुपात को हम अवकात मान लेते हैं, तो फिनोटाइप इसका अवकात कितना है, एक सौ इक्कीस रुपये, बस याद हो जाएगा। एक सौ इक्कीस रुपये बोले, ये फिनोटाइप याद रखना। और मेंडल के प्रभाविता के नियम का क्या है, वो है तीन अनुपात एक। तो ये दोनों फिनोटाइप रेशियो, ये इनकी औकात है इकतीस रुपये की, इनकी है एक सौ इक्कीस रुपये की। अब बात आती है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसको थोड़ा गंभीरता से समझते हैं अपन लोग। ये कह रहा है क्वेश्चन कि हम एक पौधा ले रहे हैं और वो पौधा क्या है, पीले बीज वाले लंबे पौधे हैं, पीले बीज वाले, पीले बीज वाले, पीले बीज वाले लंबे पौधे, लंबे पौधे। और दूसरा उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने हरे बीज लिए, हरा रंग का पौधा लिया, हरा बीज वाला, और कैसा था, लंबा पौधा। ये दो पौधे लिए। अब हुआ क्या, देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे जो इसका एलील होगा उन्होंने दिया है, वो दिया है capital Y small Y capital T और स्मॉल टी। इन्होंने दे दिया है कि इसमें इसका ये जीनोटाइप, इनके ये अलील है। और हरे पौधे में क्या दिया है, हरे पौधे में दिया है small Y small Y capital T small T. ये इन्होंने दे दिया है पहले से सवाल में। अब ये पूछ रहे हैं कि जो इनसे संतानें उत्पन्न होगी उनकी संतति का जो फिनोटाइप होगा उसमें कौन सा अधिक प्राप्त होगा, लंबे हरे प्राप्त होंगे कि बौने हरे, ये सवाल है। तो ये सवाल तभी हमको हल कर पाएंगे जब हमको पता हो कि युग्मक कैसे बनाएं। अगर आप युग्मक यानी गैमीट बनाना नहीं जान पा रहे हैं तो ये सवाल आपके ऊपर से उड़ जाएगा। तो इसको बनाने का तरीका सीखते हैं। अगर हम बात करते हैं, आपको ये दिया गया है द्विगुणित है, आपको युग्मक बनाना है, युग्मक माने अगुणित। तो जब ये आप युग्मक बनाएंगे तो इसके कॉम्बिनेशन बनाना सीखे। जब आप कॉम्बिनेशन बनाना सीख जाएंगे तो आप युग्मक बनाना सीख जाएंगे। अगर एक कैपिटल वाई है तो कैपिटल वाई किसके साथ रहेगा, टी के साथ रहेगा। क्यों? क्योंकि अब ये अलग हो गए, अलील अलग करना है।
तो कैपिटल वाई अलग हुआ तो ये पहले किसके साथ जाएगा, कैपिटल टी के साथ। फिर अगला युग्मक बनाते हैं, फिर ये कैपिटल वाई एक बार कैपिटल टी के साथ आ गया, अब दोबारा किसके साथ जाएगा, स्मॉल टी के साथ। ये कैपिटल टी फिर स्मॉल टी के साथ आ गया, ठीक। अब यही कहानी हम किसके साथ करेंगे, स्मॉल वाई के साथ। ये स्मॉल वाई किसके साथ आ जाएगा, कैपिटल टी के साथ, ठीक। फिर यहाँ पे ये वाला स्मॉल वाई इस किसके साथ आ जाएगा, स्मॉल टी के साथ। तो ये हो गया यहाँ पे स्मॉल टी कैपिटल टी। ये हमारे बन गए गैमिट। गैमिट का निर्माण होता है अर्धसूत्री विभाजन से, मियोसिस। इसको अभी हम लोग डिटेल आगे देंगे कि मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है, उसमें समझ देंगे। ये युग्मक बन गए चार। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे ही खेला है। ये चार युग्मक आप बना लिए, ये बना लेंगे दैट आपका सवाल होगा यहाँ युग्मक कैसे बनेंगे। यहाँ हम जब देखते हैं तो दोनों क्या हैं, स्मॉल हैं, तो दोनों में से एक ही लेंगे, क्योंकि जब दोनों एलील कॉमन है तो क्या जरूरत है इसमें से हमको दोनों को लेना है। फिर यहाँ पे देखते हैं क्या है, कैपिटल टी। फिर यहाँ पे जब देखेंगे तो ये स्मॉल वाई, ये क्या है बेटा, तो यहाँ पे दोनों जगह जो युग्मक बने, अब आप दिमाग लगा रहे होंगे कि यहाँ तो चार गैमिट बने, यहाँ पे दो ही गैमिट बने, तो इसके पीछे समझो कि यहाँ पे ये क्या है, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, जबकि यहाँ दोनों क्या है, स्मॉल वाई। अब दोनों में से एक ही तो लेंगे, अलग अलग तो एलील है नहीं। अच्छा, अगर हम चाहें कि पांचवा कोई संयोग बना लें, पांचवा संयोग होगा ही नहीं, तो पांचवा कोई युग्मक अगर हम बनाना चाहें तो बनेगा ही नहीं, क्योंकि यदि हम इस वाई को अब किसके साथ लेंगे, cap, कैपिटल वाई कैपिटल टी लेंगे तो ये हम पहले ही ले चुके हैं। तो इस तरीके से गैमीट बनाया जाता है। अब जब इनका पुनेट स्क्वायर कर लें आप, पुनेट, अब पुनेट स्क्वायर से ही जब कर लेंगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे है क्या, small Y capital T, small Y small T, इधर है, इसको मान लेते हैं मेल, ये मान लेते हैं फीमेल। अब इसके चार हैं, चार गैमीट हैं, तो हम चार यहाँ पे बॉक्स बना देंगे। अब बॉक्स में आया क्या, capital Y capital T, capital Y small T, small Y capital T, small Y small T. अब इनको आपस में मिलाना, अगर जो नया बंदा है तो नहीं सीख पा रहे तो कोई बात नहीं, इनको और इनको आपस में मिला दो, वाई वाई को एक तरफ रख लो, टी टी को एक तरफ रख लो, हो गया बस। मिलाना बहुत आसान है। ये ये कैपिटल वाई आया, ये स्मॉल वाई आया, ये कैपिटल टी कैपिटल टी आया, ठीक। अब इसका रंग देखो, पीला रंग है तो ये जब प्रभावी है तो पीला होगा, लंबा है तो दोनों कैपिटल टी आएगा, तो यहाँ क्या होगा, ये पीला होगा, पीला और लंबा साथ में करते जाएं जिससे कंफ्यूजन ना हो। फिर क्या है, ये capital Y small Y, capital Y small Y, capital T small T, ये भी क्या होगा, पीला लंबा, पीला लंबा।
फिर आते हैं ये small Y small Y capital T capital T, ये क्या होगा, हरा और लंबा होगा। अब यहाँ आते हैं, ये क्या है, स्मॉल वाई स्मॉल वाई, ध्यान से समझिएगा, small Y small Y capital T small T. यहाँ पे क्या आया है, यहाँ पे आ गया हरा और लंबा। फिर यहाँ पे अब इस इनसे मिलाते हैं, यहाँ से चारों से मिला चुके हैं, अब यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, capital Y small Y capital T small T, यहाँ पे पी क्या होगा, पीला लंबा। फिर इनको मिलाते हैं तो capital Y small Y small T small T, तो ये होगा पीला बौना। क्यों? क्योंकि स्मॉल टी किसको दिखाता है, ड्वार्फनेस, बौनेपन को दिखाता है। फिर आते हैं हम लोग small Y small Y capital T small T, यहाँ क्या हो जाएगा, हरा और लंबा। यहाँ फिर आता है small Y small Y small T small T, ये आ जाएगा हरा और बौना। अब पूछा जा रहा है ऑप्शन में कि इसमें लंबे हरे अधिक होंगे कि बौने हरे, तो आपको भी पता है कि लंबे हरे सबसे अधिक हो रहे हैं, एक लंबा हरा यहाँ पे, एक लंबा हरा यहाँ पे, एक लंबा हरा यहाँ पे, तो यहाँ पे लंबे हरे की हमको कितनी संतति मिली, तीन संतति मिल गई। तो ये एकदम ये बहुत ईजी है, अगर आप गैमिट बनाना सीख गए, बस सारा खेला गैमिट का, युग्मक बनाना आप सीख गए तो ये सवाल आप मिनटों में कर लेंगे, और नहीं कर पाएंगे तो आप कर ही नहीं पाएंगे। तो इस तरीके से आप ये गैमिट मिला के आसानी से कर सकते हैं। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है। तो यहाँ पे भैया समझने की बात है, मानव जो होते हैं वह कोशिकाओं से मिलके बने होते हैं कि उसमें लिंग का निर्धारण कि कैसे लड़की या लड़का पैदा होता है। तो इंसान की जो है, जैसे दीवार किससे बनी होती है, ईंटों से मिलके बनी होती है, आप देख रहे होंगे ये इकाई है ईंट। उसी तरह की इंसान किससे बना है, एक एक कोशिकाओं से बना हुआ है, एक एक कोशिकाएं मिलके इंसान को बनाई हुई हैं। अब एक कोशिका आप देख रहे हैं, कोशिका के अंदर हम झांकते हैं तो क्या दिखाई देता है, केंद्रक, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के अंदर भी हम झांकते हैं तो क्या दिखाई देते हैं, गुणसूत्र, क्रोमोसोम। इनकी संख्या कितनी है, छियालीस। तो इतने लाखों साल से जो इंसान का विकास हुआ तो हमको मिला क्या है, जो हमारे पुरखों ने हमको दिया वो क्या दिया, गुणसूत्र, क्रोमोसोम। यही हमारी असली संपत्ति है, यही असली धन है जो हमको क्या बनाती है, होमोसेपियंस, इंसान बनाती है। यही गुणसूत्र बदल जाए तो इंसान बदल जाता है, क्रोमोसोम की संख्या बदल गई, इंसान बदल गए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि गुणसूत्र। अब ये गुणसूत्र कितने पाए जाते हैं इंसान में, चाहे वो महिला पुरुष के हो, प्रत्येक कोशिका में छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो अब बात करते हैं मानव की। मानव में पाए कितने गए, छियालीस गुणसूत्र।
अच्छा, अब इनका जोड़ा लगा लो। अगर हम कहें भैया जोड़ा लगा दो तो दो दो अलग करोगे तो इसके जो जोड़े बनेंगे वो आएंगे तेईस जोड़े। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत कठिन मैथ नहीं आ रही है, तेईस जोड़े होंगे। अब हुआ क्या, अब आपको भी पता है कि लिंग निर्धारण में अगर हम मनुष्य की बात करते हैं तो उसमें लैंगिक जनन पाया जाता है, जिसको हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। लैंगिक जनन का क्या मतलब होता है कि जब मादा युग्मक और नर युग्मक आपस में मिले तो इसको हम क्या कहते हैं, लैंगिक जनन कहते हैं। लैंगिक जनन के लिए स्त्री और पुरुष में लैंगिक अंग हैं जो सहायक होते हैं गैमीट को मिलाने के लिए। लेकिन उसके पहले हम थोड़ा सा समझते हैं अर्धसूत्री विभाजन और समसूत्री विभाजन। ये समझ में नहीं आएगा तो हम समझ ही नहीं पाएंगे युग्मक कैसे बनते हैं और कैसे उसमें गुणसूत्र आधे होते हैं, कैसे पूरे होते हैं। अब बात होती है किन की, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन को। तो यहाँ हम एक बात लिख दे रहे हैं समसूत्री विभाजन की और यहाँ लिख दे रहे हैं अर्धसूत्री विभाजन। अब ये समझ लेते हैं, फिर इस क्वेश्चन को अच्छे से कराते हैं। तो समसूत्री विभाजन, एक कोशिका हमने ली, इंसान की कोशिका, यहाँ भी एक इंसान की कोशिका है। अब समसूत्री और अर्धसूत्री को यहाँ पे अब हम लोग दोनों को भाई मानते हैं। समसूत्री भी एक भाई है और अर्धसूत्री भी भाई है, दोनों एकदम सगे भाई हैं। अब इनके पास जो संपत्ति है, जो पैसा है, वो छियालीस हजार है, इनके पास जो है छियालीस हजार है। जो समसूत्री विभाजन है उसके दो लड़के होंगे, यानी कोशिका विभाजित होगी तो दो कोशिका बनेंगी। तो ये कोशिका जब विभाजित होगी दो कोशिकाओं बनेगी, ये भी विभाजित होगी तो दो कोशिकाएं बनेंगी शुरू में, इसमें भी दो कोशिकाएं बनी और इसमें भी दो कोशिकाएं बनी। अब जो समसूत्री विभाजन वाला बंदा है उसके जो लड़के हैं वो कह रहा है, जैसे आप देखे होंगे किसी के दो लड़के हैं तो वो दो घर बनवाएगा, भैया लड़े ना आपस में बंटवारे में, एक घर तुम ले एक घर तुम लो, बराबर हिसाब, लड़ाई ना हो। तो यही चीज़ अर्धसूत्री विभाजन नहीं कर पाता। उसके पास कहता भैया हमारे पास एक ही घर है, इसी में आधा आधा बांट लो, नहीं होता, कई लोग नहीं बनवा पाते, घूसखोर नहीं है, ईमानदारी से कमा रहे हैं, लो भैया एक ही घर है, आधा हम तुम ले लो आधा हम ले ले रहे हैं, उसको आधा आधा कर देते हैं। जबकि समसूत्री कहता है चिंतक कोई बात नहीं, हमारे पास बहुत पैसा है, तुम लोग को अलग अलग हम घर देंगे, जैसे हमारे पास छियालीस है हम सब तुमको छियालीस छियालीस देंगे। तो समसूत्री क्या करता है, अपने को डबल कर लेता है पैसे को, और जैसे डबल कर लेता है फिर इसको भी छियालीस दे देता है और इसको भी छियालीस दे देता है केंद्रक में, यानी छियालीस छियालीस क्रोमोसोम दोनों में आ गया। तो जब क्रोमोसोम की संख्या में न बदले, बदलाव न हो, तो वो क्या होता है, समसूत्री विभाजन। ये बात समझ में आ गई। ये होता कहाँ है, जनन अंगों को छोड़ दें, जनन अंग का मतलब क्या है, टेस्टिस को छोड़ दें पुरुष में, और ओवरी को छोड़ दें कहाँ, स्त्री में। इन दोनों को छोड़ दें, बाकी सब जगह क्या होता है, समसूत्री विभाजन। बस जैसे ईमानदारी बहुत कम जगह मिलती है बेईमानी हर जगह, तो वही बेईमानी हर जगह मिल रही है। समसूत्री विभाजन हर जगह हो रहा है, अर्धसूत्री विभाजन नहीं हो रहा है। अब इन आँख, नाक, कान, पैर सब जगह कौन सा हो रहा है? अर्धसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन। अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है? वो कह रहा भैया हमारे पास पैसे ज़्यादा नहीं है, मेरे पास छियालीस हैं, यही मिल बांट के तुम लोग ले लो। तो कहते ठीक है पिताजी, आधा तेईस हम ले लेते हैं, तेईस हम ले लेते हैं। और जब ये गुणसूत्रों का विभाजन इस तरीके से होता है कि जब गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है तो इसी को कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन, और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? मियोसिस। मियोसिस, इसको क्या कहते हैं? माइटोसिस। भैया यूपी बोर्ड वालों को थोड़ी और समस्या है, एक तो हिंदी में भी नाम याद करो और अंग्रेजी में भी याद करो, दोनों का साथ चलना है लफड़ा। तो भैया मेहनत तो करते हो आप लोग, और इंस्टाग्राम यूट्यूब में शॉर्ट छोड़ के, फेसबुक छोड़ के अगर पढ़ रहे हो तो भाई करेजा तो मजबूत है ही, चाह रही हो कि अच्छा नंबर पाना तो सुनो। तो अब ये बेटे तेईस तेईस गुणसूत्र हो गए, अर्धसूत्री विभाजन यहाँ पे हो गए। अर्धसूत्री विभाजन जब होता है, ये कोशिका क्या होती है? द्विगुणित होती है, और ये वाली कोशिका क्या होता है? अगुणित होती है। ध्यान से समझिएगा, ये द्विगुणित हुई, ये अगुणित हुई। इसको टू एन से प्रदर्शित करते हैं, इसको एन से प्रदर्शित करते हैं। अंग्रेजी में इसको कहते हैं डिप्लॉयड और इसको कहते हैं हैप्लॉयड, हैप्लॉयड। तो इस तरीके से ये होता है समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन। अब यहाँ पे हम लोग मानव जनन को समझते हैं। ये चीज़ अगर आप समझ चुके हैं देन आपके लिए मानव जनन समझना बहुत कठिन नहीं है। हमको पता है कि हमारे पूर्वजों ने हमको जो असली धन दिया वो छियालीस गुणसूत्र है। इन छियालीस गुणसूत्रों का आगे होगा क्या, यही क्या होता है, पूरा लिंग निर्धारण को निर्धारित करता है। मान के चलते हैं, अब यहाँ पे क्या है, तेईस जोड़े हैं, तो जो मनुष्य में चौवालीस क्रोमोसोम होते हैं, गुणसूत्र होते हैं, गुणसूत्र मनुष्य के जो चौवालीस होते हैं वो क्या कहलाते हैं, इनको हम कहते हैं अलिंग गुणसूत्र। अलिंग गुणसूत्र, अलिंग यानी जो लिंग में भाग न ले, जो ये निर्धारित न करते हो लड़का होगा या लड़की होगा, इसको इंग्लिश में कहते हैं ऑटोसोम्स, इनको ऑटोसोम्स कहते हैं। इनकी संख्या होती है चौवालीस, जोड़े में करेंगे तो कितना आएगा, बाईस। आप, आपने सही कहा, बाईस होंगे, ये बाईस जोड़े होते हैं। क्लियर बात? अब यहां तक तो समझ में आ गया। जो पूरा असली खेल है, जो पूरा ड्रामा या लोचा फैलाया गया है, वो किसके द्वारा है, तेईस गुणसूत्र के द्वारा। जो तेईसवां गुणसूत्र होता है, जो तेईसवां जोड़ा होता है, वही सबसे महत्वपूर्ण है। तेईसवां जोड़ा यही सबसे महत्वपूर्ण है और यही पूरा खेल किया हुआ है। क्यों? क्योंकि अगर कोई स्त्री होगी तो उसका तेईसवां जोड़ा क्या होगा, एक्स एक्स होगा, और कोई पुरुष होगा तो उसका जोड़ा क्या होगा, एक्स वाई होगा। प्रकृति भी जानती है पुरुष दोगले होते हैं, दो दो गुणसूत्र दिए हैं, एक्स वाई। महिलाएं अच्छी होती, ईमानदार हैं भैया, एक्स एक्स एक ही जैसे हैं। पुरुष तभी तक ईमानदार है जब तक कोई दूसरा न मिले।
आप मिल गया तो भैया तुम भूल जाओ तुमको। तो इस तरीके से प्रकृति ने उनको दो गुणसूत्र दिया, एक्स और वाई। अब यही पे शुरू हो जाता है लिंग निर्धारण का खेल। क्यों? क्योंकि यदि वो स्त्री है तो उसके दोनों लिंग गुणसूत्र, इस तेईसवां जोड़ा को हम क्या कहते हैं, लिंग गुणसूत्र, लिंग गुणसूत्र, और लिंग गुणसूत्र को सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। इसमें जो स्त्रियों में एक्स एक्स होता है, इसमें वाई वाई, यानी निकल के क्या आता है कि अगर कोई स्त्री है तो उसके पास क्या होगा, चौवालीस plus X Y, X X sorry, तो ये हो गया छियालीस। अगर कोई पुरुष है तो उसमें क्या निकल के आता है, एक्स वाई और चौवालीस उसके ऑटोसोम, ये निकल के आते हैं, इतना होता है। अब एक पुरुष और स्त्री की शादी हो गई। अब पुरुष के पास है टेस्टिस वृषण, उसमें निर्माण होगा शुक्राणु का, क्योंकि शुक्राणु क्या होते हैं, युग्मक कहलाते हैं। अर्धसूत्री विभाजन की परिभाषा हम समझ चुके हैं, आधा आधा बांट दो संपत्ति को। पुरुष ने अपने आधे आधे संपत्ति को बांट दिया, बाईस यहाँ आएगा, एक्स वाई में एक कौन ले लेगा, एक्स ले लेगा एक शुक्राणु, और दूसरा शुक्राणु जो ले लेगा वो ले लेगा वाई को। और स्त्री में क्या होगा, जब अंडाणु का निर्माण होगा तो दोनों अंडाणु में क्या होगा, एक में बाईस एक्स आएगा और एक में भी क्या आ जाएगा, बाईस एक्स, यानी इनके दोनों शुक्राणु अंडाणु एक ही जैसे होंगे, उनके अंडाणु यानी ओवम में कोई चेंजेस नहीं आएगा, दोनों एक ही जैसे होंगे। जैसे पानी है, कोई भी रंग मिला दो उसी रंग का हो जाना है, कोई भी शुक्राणु मिला दो, एक्स मिला दोगे तो लड़की हो जाएगी, वाई मिला दोगे तो लड़का हो जाएगा, बस यही खेला है लिंग निर्धारण का। यदि यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, अगर ये दोनों मिलते हैं तो हो जाएंगे चौवालीस प्लस एक्स एक्स, तो ये हो जाएगा क्या, लड़की, यहाँ पे गर्ल्स यानी लड़की उत्पन्न हो जाएगी। जबकि अगर यहीं पे इसको और इसको मिला देंगे तो वो क्या हो जाएगा, प्लस एक्स वाई, यहाँ पे हो जाएगा लड़का। यानी पूरी तरीके से लिंग निर्धारण कौन करता है, तो ये आदमी के हाथ में है, स्त्री का इसमें कोई रोल नहीं है। पुरानी जो औरतें होती हैं बहू मार देती थी कि भैया बिटिया का पैदा कर रहे हो, मार डालो इनको, बिटिया बिटिया पैदा, उनको अपने लड़के को मार देना चाहिए, क्योंकि लड़का ही निर्धारित करता है कि वाई के कारण ही क्या होते हैं, लड़का या लड़की होना तय है, जो पुरुष के शुक्राणु के पास होते हैं। तो इस तरीके से ये लिंग निर्धारण का क्वेश्चन, ये यूपी बोर्ड वालों का फेवरेट क्वेश्चन है। नहीं इसमें आएगा तो मधुमक्खी का लिंग निर्धारण कर देंगे, यहो नहीं आएगा तो कहेंगे चिड़िया का लिंग निर्धारण कर दो। इन्हीं तीन चार क्वेश्चन में लपेटे रहते हैं आपको, लेकिन एकदम घबराने की बात नहीं है, हम हैं ना। अब बात आती है, अगला क्वेश्चन है कि पक्षियों में लिंग निर्धारण कैसे होता है।
पक्षियों में लिंग निर्धारण कैसे होता है इसको भी समझ लेते हैं हम लोग। पक्षियों में जो लिंग निर्धारण होता है वो होता है डब्ल्यू डब्ल्यू जेड टाइप का। जो पक्षियों में निर्धारण होता है वो होता है Z Z Z W type का लिंग निर्धारण पक्षियों में पाया जाता है, बर्ड में पाया जाता है, सेक्स डिटर्मिनेशन। अब ये उसमें होता क्या है, ध्यान से समझिएगा। जो नर पक्षी होंगे, यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, इंसान का जस्ट उल्टा हो जाता है। नर पक्षी, नर पक्षियों के पास दोनों लिंग जो गुणसूत्र होते हैं वो समान होते हैं, यानी जो नर पक्षी होगा उसके पास दोनों क्या होंगे, जेड जेड होंगे। इनका गैमिट बनेगा तो क्या बनेगा, एक में जेड जाएगा और एक जेड जाएगा। जबकि जो मादा पक्षी होती है, मादा पक्षी होती है उसमें क्या होता है, जेड और डब्लू होता है। इनके जब युग्मक बनेंगे तो एक जेड बनेगा, एक क्या बनेगा, डब्लू बनेगा। तो इसमें इसको कहते हैं विषम युग्मजी। ये मादा क्या है, विषम युग्मजी, युग्मजी हेट्रोगैमेटिक। और ये क्या है, समयुग्मजी। पुरुषों में के लिंग निर्धारण में जो पुरुष होते हैं वो विषम युग्मजी होते हैं। पक्षियों में क्या होते हैं, वह मादा पक्षी क्या होती है, विषम युग्मजी होती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है किसके, पक्षियों का। ये बहुविकल्पी में आता है, या एक नंबर में पूछ लेंगे कि भैया लिंग निर्धारण बता दो, एकदम डरने डरने की बात नहीं है। अब बात आती है अगले क्वेश्चन पे, लेकिन वीडियो को यहीं विराम करते हैं, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। खूब बकैती होगी biology की, आगे और अच्छे से सीखा जाएगा। वीडियो कैसा लगा, झेले होंगे तो ठीक है, अच्छा लगा हुआ तो कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।